नमस्ते साथियों, स्वागत है आप सबका एक और नए podcast में। आज हमारे साथ यूएस से जुड़ रही हैं आलिया जवाद मैम, जो बेसिकली पाकिस्तान से हैं और ये अपनी लाइफ में लगभग 40 साल इन्होंने पाकिस्तान में गुजारे। ये एक असिस्टेंट प्रोफेसर रह चुकी हैं। ये स्पिरिचुअली बहुत अवेयर हैं, यानी कि स्पिरिचुअली ये बहुत ज्यादा गॉड से कनेक्टेड हैं। इन्होंने लाइफ में नियर डेथ एक्सपीरियंस को भी अपनी लाइफ में फील किया हुआ है, एक्सपीरियंस लिया हुआ है। तो चलिए बिना देर किए आज की जर्नी की शुरुआत करते हैं और उनका स्वागत करते हैं। आलिया मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत शुक्रिया Sonam, thank you very much, आपने मुझे अपने चैनल पे इनवाइट किया है। मैं आपकी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ और मैं अपनी आप बात का आगाज़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से करूँगी। अल्लाह ताला के नाम से शुरू करती हूँ जो कि रहमान है और रहीम है। और सबसे पहले मैं आ, मतलब मेरा जो एक main back of the mind जो मेरा आ, एक पॉइंट ऑफ व्यू था वो ये भी था, वो इंटर रिलीजियस अंडरस्टैंडिंग भी था। मतलब मैं इस पे बात नहीं करूँगी, लेकिन चूँकि टॉक का मेरा और जो मैंने किताबें लिखी हैं उनका एक बहुत बड़ा मकसद inter religious inter cultural understanding है। आज से तकरीबन चालीस पचास या साठ साल पहले आ, ये एक चीज़ हुआ करती थी जो कि बहुत ज़्यादा थी लोगों के दरमियान में, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता शायद वो ख़त्म हो गई या वो नेचुरली ख़त्म हो गई या वो ख़त्म कर दी गई है। तो मैं इसके लिए कोशिश कर रही हूँ। दूसरी चीज़, मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ आपका भी कि आपने मुझे इनवाइट किया है। और इसके साथ मैं रितु अपनी जो फ्रेंड है, उनका भी प्रोग्राम podcast आया था, उनका भी मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, क्योंकि उन्हीं की वजह से मुझे यूट्यूब पे, जिसे आप कहें कि एक किस्म का मेरे लिए पोर्टल खुला है या आ, मैं इस पे आई हूँ। ये तो तकरीबन मतलब तीन या चार साल पहले की बात है जब मेरा तारुफ हुआ था रितु से। और आपने पूछा था कि मैं कहाँ से शुरू करूँगी, तो NDE तो मेरी ज़िंदगी में काफ़ी लेट आया, तो शायद टॉक के दरमियान में उसका जिक्र आए। लेकिन बचपन से ही मैं जो थी वो थोड़ी सी अनयूजुअल थी, एटिपिकल थी। कुछ चीज़ें मेरे साथ डिफरेंट होती थी जो अब आके मुझे समझ आई हैं कि वो डिफरेंट नहीं थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अंडरस्टैंडिंग की बात है कि इंसान किस तरह से अपने आप को, अपनी ज़ात को, अपने मन को वो समझता है। तो आ, मैंने कभी किसी से इतना ज़्यादा जिक्र नहीं किया था अपने एक्सपीरियंसेस का, लेकिन अगर कहीं थोड़ी बहुत कोई बात चल भी जाती तो अक्सर लोग मेरी बात को समझने से कासिर होते थे। रितु से जब मेरी पहली दफ़ा ही बात हुई है फ़ोन पर तो मेरे लिए ये हैरत की बात थी कि वो मेरी बातों को समझ रही थी और फिर मेरा शौक बढ़ा और मेरी उनसे मुलाकात हुई। और मतलब मेरे लिए ये बात वाकई बहुत ज़्यादा हैरत की थी कि मैं कोई भी बात करती थी, ये वो टाइम था जब मेरे जहन में बहुत ज़्यादा सवालात उठने शुरू हो गए थे। मैं बहुत ज़्यादा मैच्योर एज में थी, लेकिन बहरहाल सवालात उठते थे कि ये क्या हो रहा है। मसलन एक दफ़ा ज़िंदगी में मेरे साथ ऐसा भी हुआ या दो दो मरतबा <clears throat> कि नियर डेथ लोगों के साथ मेरी कम्युनिकेशन हुई, डेड पीपल के साथ मेरी कम्युनिकेशन हुई। मैं ये नहीं कहती कि मैंने उनसे बातचीत की, लेकिन बहरहाल कोई ना कोई दरमियान में एक ऐसा तार ज़रूर था जो कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए जुड़ गया था। तो मेरे लिए ये चीज़ें बड़ी अजीबो गरीब थी। तो लेकिन रितु ने इस तरह समझ रही थी कि जैसे ये नेचुरल हैं। अब जो मैंने जिक्र किया है रितु का, वो मैंने इस वजह से भी किया है कि जब मेरी उनके साथ podcast हुआ उनके साथ, तो उन्होंने कहा कि आलिया, एक मैसेज हमने लोगों को देना है कि ये जो सलाहियतें होती हैं ये तकरीबन हर इंसान के अंदर होती हैं, बल्कि ये हर इंसान के अंदर होती हैं, सिर्फ उन्हें ढूंढने की, उनका सर्च करने की, उनके लिए थोड़ा सा कंसंट्रेट करने की ज़रूरत होती है। वहां से मेरे ऊपर सोच का एक बिल्कुल एक नया पोर्टल खुला और वो पोर्टल था जौहर। और मैं अपनी आज की जो मेरी टॉक है, मैं इसका टाइटल भी जौहर ही रखना चाहूंगी और टॉक के दरमियान हो सकता है दो या तीन मरतबा जैसे जैसे मौका आएगा तो मैं कोशिश करूंगी कि मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू को क्लियर कर सकूं। अच्छा, अब जैसे कि आपने पूछा तो मैं अपनी जर्नी, जर्नी से मैं स्टार्ट करूंगी, शायद उसे बेहतर कनेक्शन मिले। और वो ये है कि मेरा ये ख्याल है कि पैदाइशी तौर पर मैं थोड़ी सी मैं अनयूजुअल थी और बेसिकली वो मेरा जौहर ही था जिस पे मैं बाद में बात करूंगी। और मतलब बचपन में भी मैं कुछ ऐसी बातें कर जाती थी, कुछ ऐसी मेरी सोच होती थी जो कि दूसरे लोगों से डिफरेंट होती थी। दोस्तों में बात करती थी तो मजाक भी उड़ाया जाता था, आ, लेकिन वो थोड़ा सा डिफरेंट होता था। मसलन मैं बहुत छोटी थी, अब मुझे नहीं याद कि मेरी उम्र कितनी थी। आ, उस ज़माने में गुलदस्तों का बहुत ज़्यादा रवाज हुआ करता था, फूल भी आज के मुकाबले में ज़्यादा होते थे, बागात भी ज़्यादा होते थे, लोग बागात में जाते भी थे, गुलदस्तों का रवाज होता था। तो मैं भी गुलदस्ते वगैरह बनाया करती, कभी किसी घर में लाई, कुछ किया। एक दफ़ा मैं घर में लाई, मैंने उसको सजाया, जब वो खुश्क हो गया तो जब मैं उसे ट्रैश कर रही थी तो मेरे दिल में बहुत एक शदीद किस्म का, जिसे कहते हैं ना कि एक तकलीफ पैदा हुई। और यही चीज़ जो थी मेरी वो अनयूजुअल थी कि मेरी सोच अनयूजुअल थी और उस सोच की शिद्दत जो थी वो अनयूजुअल थी। तो मेरे दिल में तकलीफ पैदा हुई और मैंने सोचा कि अगर ये मैंने किसी को गिफ्ट दे दिया होता तो आ, ये मेरे लिए मतलब ये अमर हो जाता, ये इसकी डेथ ना होती, मेरी यादों में ये अमर होता। और वो जो सोच थी फिर मैंने हमेशा उस पर अमल भी किया कि आप जो चीज़ किसी को गिफ्ट दे देते हो वो अमर हो जाती है। तो ये चीज़ें उस एज के लिए बहुत डिफरेंट थी। दूसरी जो चीज़ थी जो कि बहुत बचपन से थी मेरे साथ, शायद मैं आपको बताऊं तो आप उसको यकीन भी नहीं करेंगी कि तीन साढ़े तीन साल की एज में भी, जहां तक मतलब मुझे याद है, मेरी मेमोरी बहुत ज़्यादा थी, बहुत अनयूजुअल मेमोरी थी मेरी। और उसी अनयूजुअल मेमोरी की वजह से मेरी फूफी थी, वो मुझे कुरान की आयात याद कराती, लंबी लंबी तकारीर याद कराती, और मैं उस स्टेज पे जाके पढ़ा करती थी और लोगों में मशहूर था कि इस बच्ची के साथ जिन है। और <laughs> क्योंकि उनके लिए अनयूजुअल था कि एक छोटे बच्चे की इस हद तक मेमोरी हो सकती है, और उस वक्त कोई इतनी कोशिश भी नहीं करता था। मतलब एक तीन साढ़े तीन साल का बच्चा बस गोद में खेल रहा होता था, स्कूल में भी सात साल का बच्चा जाता था। तो अब उसकी वजह से एक और बात जो हो गई, जो अब मुझे लगता है कि शायद वो मेरा जौहर था, वो ये था कि कुछ बूढ़ी खवातीन ऐसी थी जिन्हें मेरे ऊपर एतकाद हो गया था और वो गलियों में खड़ी रहती थी और जब मैं नजर आती थी तो मुझे पकड़ के अपने घर ले जाती थी। मैं बहुत ज्यादा मतलब जैसे कहते हैं मैं चिढ़ती भी थी इस बात से। और पानी, मट्टी का प्याला होता था, उसमें पानी ला के मेरे सामने रख देती थी और कहती थी कि इस पे दम करो, तो हमारा दिल बहुत बेचैन है जब तुम दम करती हो। तो हम मतलब हम पानी के ऊपर कुरान की आयात पढ़ते हैं और उसको हम कहते हैं दम करना। तो वो कहती थी इसको दम करो, तुम दम करोगी हम पानी पियेंगे, हमारे दिल को चैन पड़ जाएगा। तो मैं बहाने बनाती थी, मैं कहती थी नहीं मुझे नहीं मतलब दम करना नहीं आता। तो कहती थी अच्छा तुम फूंक मार दो। लेकिन मतलब बहुत ज्यादा मैच्योर एज में जाके आ, मुझे पता चला कि ये भी एक चीज थी जो कि अगेन शायद वो मेरी अपनी एक सेंसिटिविटी थी जिसकी वजह से मैं चीज़ों को बहुत ज़्यादा फील करती थी। और अल्लाह ताला ने ये एक चीज़ भी शायद बहुत थोड़ी सी मुझे फ्रैक्शन में अता कर दी थी। और सिंसियर मैं बहुत ज़्यादा हो जाती थी लोगों के साथ।
कि मेरे हाथों में अल्लाह ताला ने एक टाइम ऐसा आया कि शफा दे दी। अगर मैं अपनी सोलह साल की एज तक आऊँ तो बचपन में मैं अपने मरहुमीन के साथ मेरा कनेक्शन काफ़ी रहा है, मैं उन्हें ख्वाब में देख लेती हूँ। वो ख्वाब मेरे सोलह साल की एज में बढ़ गए, पहले से ज़्यादा हो गए और मेरी सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा हो गई। ज़ाहिर है वो एज ही ऐसी होती है जिसमें इंसान बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। लेकिन 20 साल की एज तक पहुँचते पहुँचते उन ख्वाबों के साथ एक वियन होती थी जो कि मेरे सामने आती थी। इस तरह जिस तरह से आप बैठे हो और अचानक एक बिजली का झमाका सा हो जाए, या जिस तरह से <clears throat> अंधेरी रात में बिजली चमकती है, तो उसके साथ ये होता है कि आपको थोड़ी सी देर के लिए आपका पूरे का पूरा मंजर क्लियर हो जाता है। बिल्कुल इसी तरह से मेरा ख्याल है बहुत छोटी फ्रैक्शन होती थी, या तो बिजली चमकती थी या बैठे बैठे एक ख्याल मेरे ज़हन से गुजरता था। यानी कि पहले तो मेरा ख्वाबों के साथ रूहानी जिंदगी से रिश्ता बनता था। अब तकरीबन अठारह साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते और बीस साल की उम्र में ये बहुत ज्यादा हो गया कि ख्याल और मतलब यही वो चीजें हैं जिनसे मेरा कनेक्शन रहा है, ख्वाब, ख्याल और खुशबू, आवाज। तो आ, ख्याल मेरे जहन में गुजरता बहुत तेजी से और कभी वो बात अगले दिन पूरी हो जाती। जब वो पूरी होती तो तब मुझे पता चलता कि अच्छा ये तो मुझे पहले से मालूम थी। कभी ऐसा होता कि मैं ख्वाब में मुस्तकबिल में आने वाली चीजें देख लेती थी। कई चीजें तो ऐसी थी जो कि चार साल के बाद या छह साल के बाद जाके पूरी हुई और मैंने वो देखी और मेरे जहन में ख्याल आता था कि कहीं ना कहीं मैंने ये चीजें पहले से देखी हुई हैं। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ जब मेरा बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस बढ़ता चला गया इन चीजों में और मेरी अंडरस्टैंडिंग पैदा हुई, तो तब मुझे याद आया कि अच्छा मैंने उस जमाने में ये ख्वाब देखा था इतना अरसा पहले। अच्छा, अब जो मेरी जिंदगी का टर्निंग पॉइंट था, एक और चीज जो मेरी जिंदगी में रही है, I don't know यहाँ पे वो कनेक्ट करती है या नहीं करती, लेकिन वो एक तो शोहरत, मेरा ख्याल है जब से मैं पैदा हुई थी, अम्मी बताती थी कि तुम पैदा होती गई थी तो पूरी बिरादरी में मशहूर हो गया था कि बहुत खूबसूरत बच्ची पैदा हुई है, बहुत सेहतमंद है। और दूसरा हसद, मतलब बगैर किसी वजह के, इवन जिन लोगों से मेरा कोई ताल्लुक भी नहीं होता था, वहां से भी लोगों का हसद सामने आता था। मतलब दो कुव्वतें थीं जो कि हमेशा मेरे साथ रही हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, और वो कुछ तो मेरी जिंदगी पे अफेक्ट करती रही हैं और कुछ जो मेरी सेंसिटिविटी थी उसकी वजह से मैं महसूस ज्यादा करती रही हूँ। अच्छा, अब जब मेरी शादी हुई तो अगेन शादी को भी बहुत ज्यादा शोहरत हासिल हुई। मेरे हस्बैंड बहुत ज्यादा खूबसूरत थे हर लिहाज से, मतलब आप कह सकते हैं कि उस बंदे के अंदर शायद खामियां बहुत कम थी या ना होने के बराबर थी, और शायद उसकी वजह ये थी कि जिस वक्त उनकी शादी हुई है, बहुत यंग मैन थे वो, तो उनकी जिंदगी बहुत कम रह गई थी। अब मेरी जिंदगी के तीन साल गुजरे, दो बेटे खुदा ने मुझे दिए यके बाद दीगरे। पहला बेटा मेरा ढाई साल का और छोटा बेटा मेरा जो है वो सवा साल का था। तो अचानक चलते फिरते बगैर किसी वजह के, इंतहाई सेहतमंद बंदा, उसे कुछ भी नहीं था, कोई बीमारी नहीं थी, उसको फालिज का अटैक हो गया। अब वो एक साल तो चलते फिरते रहे, काफी बीमार रहे, उसके बाद उन्हें दोबारा फालिज का अटैक हुआ और वो जो थे वो बिस्तर पे पड़ गए। बहुत तकलीफ वाला वो साल था, मुकम्मल तौर पे बेड रिडन थे, करवट भी नहीं बदल सकते थे। और उसके साथ कुछ और मामलात भी ऐसे थे जो बहुत ज्यादा तकलीफ देते थे, बच्चे भी बहुत बहुत छोटे थे। करते करते उनकी डेथ हो गई। अब 1997, दिसंबर 1997 में मेरी शादी होती है। 1998 में मेरा पहला बेटा पैदा हो जाता है। बच्चे भी इंतहाई खूबसूरत, लोग कहते थे तुम इकट्ठे बाहर ना निकला करो, नजर लग जाएगी। 2000 में मेरा दूसरा बच्चा पैदा होता है। मार्च 2001 में मेरे हस्बैंड को अटैक हो जाता है और मार्च 2003 में मेरे हस्बैंड की डेथ हो जाती है। तो जैसे एक मतलब मैं कहती थी कि मैंने तो शायद ख्वाब भी नहीं देखा कि शादी क्या चीज होती है। फिर वही जो कुछ हमेशा से मेरे साथ था, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों चीजें साथ चलती थी, तो कुछ और भी ऐसे मामलात थे जो कि इवन उन दिनों में भी मुझे बहुत ज्यादा टेंशन देते थे जब मेरे हस्बैंड की अभी डेथ हुई थी। दो हफ्ते गुजरे थे, एक दिन अचानक ये हुआ कि, और मैं बहुत कमजोर हो चुकी थी, बहुत ज्यादा, मतलब वो दो साल तो मेरे ऐसे भागते गुजर गए थे कि मुझे पता भी नहीं चला था कि क्या हुआ है। और फिर डेथ हो गई, मेरे हाथ भी कुछ नहीं आया। उस वक्त तो यही समझ आती थी, अब पता चलता है कि हर चीज मुसलसल है, किसी चीज को फना नहीं है। बहरहाल मैं बहुत ज़्यादा मैं कमज़ोर हो गई और मैं उठ के चल भी नहीं सकती थी। मैं सिर्फ दीवार पकड़ के बाथरूम तक जाती थी और मैं वापस आ जाती थी। और मतलब उस वक़्त तक मैं इंतहाई पढ़ी लिखी बाशऊर खातून थी। ये भी नहीं है कि मेरी समझ कम थी। इवन हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से मैं अपनी शादी से पहले एक साल वहाँ से भी मैं मतलब स्कॉलरशिप लेके और करके आई थी। आ, लेकिन वही बात है कि गम हर एक के ऊपर एक जैसा असर करता है। तो एक दिन ऐसा हुआ कि मैं इसी तरह से दीवार पकड़ के मैं बाथरूम गई, वापस आके मैं बिस्तर पे लेटी। आ, मुझे नहीं पता कि क्या हुआ, मैं बेहोश हुई या मेरे ऊपर गनूदगी तारी हुई या मैं सो गई या मेरे साथ क्या हुआ, मुझे मतलब मुझे बिल्कुल याद नहीं। मुझे ये भी भूल गया था कि मैंने ख्वाब में क्या देखा था। अल्लाह ताला ने तकरीबन 18 या 19 साल के बाद मुझे दोबारा वही ख्वाब दिखाया और मुझे सारी बात याद आई कि मैंने क्या देखा था। बेसिकली एक होराइजन था, मैं कहती थी एक लकीर थी, लेकिन मेरा ख्याल है वो लकीर नहीं थी जो मैंने उस ख्वाब मैंने देखा। आ, वो एक होराइजन था और मैं अपनी पूरी ताकत से उस होराइजन को पार करके दूसरी तरफ जाना चाहती थी कि इतने में एक आवाज़ आई और वो आवाज़ इतनी क्लियर थी, मतलब ख्वाबों में देखी हुई बातें भूल जाती हैं, सच्चे ख्वाबों की बातें मुझे बाद में भी बहुत याद आती हैं, लेकिन वो आवाज़ मैं आज तक उसका एक एक लफ्ज़ मेरे दिमाग में गूंज रहा है कि एक आवाज़ आई जिसने कहा कि मेरे हस्बैंड का नाम शाहिद था, कि शाहिद तो पहले ही अपने खुदा से मिलने के लिए चले गए हैं, अगर तुम भी फौत हो गई तो इन नन्हे मुन्ने बच्चों का क्या होगा, ये रुल जाएंगे, ये नन्हे मुन्ने बच्चे रुल जाएंगे। रुल जाएंगे हम कहते हैं जो ऐसे गलियों में रुल रहा होता है, ना उसको कोई पूछने वाला होता है ना देखने वाला होता है। तो उस आवाज ने कहा कि ये नन्हे मुन्ने बच्चे रुल जाएंगे, उठो और इनके सर के ऊपर एक पहाड़ की तरह खड़ी हो जाओ। और आप यकीन माने कि वो आवाज इस किस्म की थी कि मैं बता नहीं सकती कि वो कमांड थी या वो मोहब्बत थी या वो हमदर्दी थी या वो क्या चीज थी। उसके बाद मुझे लगता है ज्यादा से ज्यादा पंद्रह मिनट, मेरे घर में शायद किसी को भी इस बात का आज तक भी इल्म नहीं है।
पंद्रह मिनट गुजरे होंगे शायद, मैं जाग गई और मैं बिल्कुल ठीक थी। बिलीव मी, मैं बिल्कुल ठीक थी, मुझे कोई कमजोरी नहीं थी, मेरा दिल फ्रेश था। मैंने उठ के काम करने शुरू कर दिए। वो दिन, आज का दिन, शायद 2005 की ये बात है, उससे लेके आज तक मैं, वो आवाज़ मेरे बैक पे है, वो आवाज़ मेरे अंदर है, उस आवाज़ ने मेरा साथ नहीं छोड़ा। और बहुत सालों तक, आठ या दस सालों तक वो आवाज़ मुझे बार बार गाइड करती रही कि तुमने क्या करना है, ना सिर्फ बच्चों के लिए बल्कि दूसरों के लिए तुमने क्या करना है। मुझे गाइडेंस आती रही। कभी कभी मेरा मुकालमा भी हुआ, ख्वाब में भी मुझे वो आवाज़ सुनाई देती थी और वो ख्याल नहीं था। मतलब देखने वाले लोग समझते हैं कि शायद वो ख्याल था या वो कोई ऐसी चीज थी जो कि मेरा वाहिमा था, लेकिन मैं जानती हूँ कि वो जो है वो एक हकीकत थी, वो ख्याल नहीं था। वो आवाज़ मुझे गाइडलाइंस देती रही, डिफरेंट चीज़ों की गाइडलाइन देती रही। लेकिन यहाँ पे मतलब काफ़ी सालों के बाद जाके मुझे समझ आई कि ये मेरा नियर डेथ एक्सपीरियंस था। बेसिकली उस रोज़ मेरी रूह अपने हालात से मुकम्मल तौर पर बेजार हो चुकी थी और मैं ये चाहती थी कि मैं दूसरी दुनिया में चली जाऊं, ये जो मुश्किलात हैं इनसे मेरा ताल्लुक ख़त्म हो जाए और मैं दूसरी दुनिया में चली जाऊं।
जी मैम।
बहरहाल वो मेरा नियर डेथ एक्सपीरियंस था और वही दिन थे जब मेरे वालिद साहब को भी नियर डेथ एक्सपीरियंस हुआ दो दफ़ा, और उन्हें भी फालिज का अटैक हुआ। और एक में वो कहते हैं कि मैं मतलब नीचे एक दरिया था और उस दरिया के ऊपर मैं उड़ता उड़ता जा रहा था, और जो दूसरा हुआ उस पे उस वक़्त उन्हें फालिज का अटैक हुआ था और कहते हैं कि जब मुझे अटैक हुआ तो उस वक़्त मैंने अपने सारे के सारे बुजुर्ग देखे जो इंतहाई तेज़ी से <coughs> जैसे बिजली जा रही होती है इस तरह से वो उड़ते उड़ते सारे मुझ मुझ तक आ रहे थे और उसके बाद उन्हें फालिज का अटैक हो गया। ये मेरे वालिद के एक्सपीरियंसेस थे। अच्छा, अब मेरा ये हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता मुझे वो मेरे एक अंदर की आवाज़ बन गई और वो आवाज़ जो थी वो मुझे गाइडलाइंस देती थी कि तुमने क्या करना है, तुमने कामों को किस तरह से अंजाम देना है। मेरे ख्वाबों में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया। मैं ज़िंदगी में काफ़ी उस वक्त तक स्टेबल भी हो चुकी थी।
और मतलब जो लफ्ज़ बरज़ख है, मुझे नहीं पता आपके यहाँ कुछ और उसको कहा जाता है, जहाँ रूहें जाके रहती हैं, वो हमारे यहाँ अ, दो तरीके से इस्तेमाल होता है। एक तो वो जहाँ डेथ के बाद रूहें जाके रहती हैं, और दूसरा जो भी हम अमल कर रहे होते हैं तो हमारे उस अमल की एक ख़ास तस्वीर आलम अरवाह में बन रही होती है, उसको भी हम बरज़खी कहते हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
तो मुझे ऐसे
हम उसे हिंदी में, अगर हिंदी में कहें तो मैम, हम लोग जो जो हम लोग जहाँ रूहें जाकर रहती हैं यानी atmaon ki duniya, हम उसे paramdham या शांति धाम भी कहते हैं। और जो हमारी जो एक पिक्चर, जिसे आप कह रहे हैं कि जो पिक्चर जो हमने पूरी लाइफ में की और जो सेव होती है, वो भी आ, कह सकते हैं कि आ, कुछ सेकंड की जो वो पिक्चर है पूरी लाइफ की, वो दिखाई जाती है जब हम उस अ, दुनिया में जाते हैं।
बनती है। हाँ, लेकिन हमारा एक और कॉन्सेप्ट ये है कि आज हम जो कुछ भी कर रहे हैं, मेरी आवाज, मेरी समाअत, जिस नीयत से मैं काम कर रही हूँ, उसके ऊपर की दुनिया में एक तस्वीर अभी इसी वक्त बन रही है और वो वहां पे मौजूद रहती है और हमारी इस जिंदगी के ऊपर, मादी जिंदगी के ऊपर वो असरअंदाज होती है। इसे हम बरज़खी चेहरा कहते हैं या बरज़खी चीजें कहते हैं।
हम लोग उसे सूक्ष्म वतन कहते हैं मैम, सूक्ष्म वतन या सूक्ष्म शरीर जो है ना, इसका जो हमारा जो ये शरीर का एकदम सेम कॉपी, हूबहू कॉपी जो है हमारी सूक्ष्म वतन में होती है।
मसलन एक
और वो हम लोग उसको सूक्ष्म वतन कहते हैं जिसको आप कह रहे हो।
काफी बिल्कुल।
और सूक्ष्म शरीर, हाँ जी मैम।
अच्छा, बिल्कुल। तो मेरे स- अ, साथ मतलब अ, जैसे ये कहा जाता है कि एक शख्स है जिसकी खसलत सारी जिंदगी भेड़िए जैसी रहती है, तो उसकी भेड़िए जैसी शक्ल बन रही होती है, वो उसका बरज़खी चेहरा होता है। अब मुझे कुछ ख्वाब ऐसे नजर आने शुरू हो गए जिसमें मुझे बरज़खी चीजें नजर आना शुरू हो गई, और कुछ ख्वाब मुझे ऐसे नजर आना शुरू हो गए जिसमें मुझे अपने कामों का शायद मतलब अल्लाह ताला की ज़ात मुझे डराना नहीं चाहती थी, तो जो मैं अच्छे काम करती थी उनका जो नताइज सामने आते हैं बरज़खी दुनिया में, वो अल्लाह ताला ने मुझे दिखाने शुरू कर दिए। मुझे ख्वाबों में नजर आ जाता कि मैंने ये काम किया था और उसके बदले में मुझे बरज़खी दुनिया में ये चीज़ अता की गई है। इससे मेरी कॉग्निशन बहुत बढ़ी, लाइफ और डेथ की अंडरस्टैंडिंग बहुत बढ़ी, मुआशरे की अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा बढ़ी, मेरी जो फिलॉसफी थी वो बहुत ज़्यादा डीप हुई। और जैसे जैसे मतलब ये सब कुछ होता गया, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रही हूँ, ये एक चीज़ थी जिसके लिए मुझे तैयार किया गया था। और मैं कहती हूँ कि जब उस दिन, जिस दिन मैं समझती हूँ कि मेरी डेथ होने वाली थी या हो चुकी थी, उस दिन जब मुझे वापस इस दुनिया में भेजा गया, और जिस जिसको भी भेजा जाता है उसे कुछ और एडिशनल स्किल्स के साथ भेजा जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात ने या तो छुपी होती है या होती ही नहीं है, नहीं दी जाती है, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात ने उससे काम लेना होता है।
इसलिए उसको वापस भेजा जाता है, उसकी ज़रूरत होती है यहाँ पे। तो मैं भी कुछ जो मेरी स्किल शायद पहले से थी वो एडिशनल करके तो मुझे वापस भेजा गया। पीएचडी मेरी जो थी वो बुद्धिस्ट खानकाहें तकरीबन 2000 साल पुरानी जो पाकिस्तान में है, और उनमें जो एजुकेशन सिस्टम चलता था उस उस पे थी था। और ये बहुत डीप और बहुत मुश्किल टॉपिक था जिस पे बहुत कम काम हुआ है, ना होने के बराबर। इसमें मैंने वेद फिलॉसफी पढ़ी, इसमें मैंने उपनिषद फिलॉसफी पढ़ी, इसमें मैंने बुद्धिस्ट फिलॉसफी पढ़ी, इस्लामिक फिलॉसफी के साथ इन चीज़ों का इजाफा हुआ। और उन दिनों मेरी कंसंट्रेशन इतनी ज़्यादा बढ़ गई, नाकाबिले यकीन हद तक मेरी कंसंट्रेशन बढ़ गई। मैं उन पुराने खंडरात में जाती थी और मेरी जो कॉग्निशन थी, ऐसे ही बिजली का एक धमाका होता था और मुझे नज़र आ जाता था कि यहाँ पे 2000 साल पहले क्या हो रहा था, बुद्धिस्ट भिक्षु क्या, भिक्षु कुछ करते हुए मुझे नज़र आ जाते थे और बाद में वही चीज़ें मुझे किताबों से मिलती थी और वो कंफर्म हो जाती थी। और ये मेरी कंसंट्रेशन थी, ये कोई कमाल नहीं था, ये कोई मुआजिज़ा नहीं था, ये ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। मेरी कंसंट्रेशन इस हद तक बढ़ गई थी कि वो लाइनें पार कर लेती थी, क्रॉस कर लेती थी, वो वक्त और ज़माने को क्रॉस कर लेती थी। और ये हर बंदा कर सकता है। यही चीज़ है जिसे मैंने जौहर कहा है। हर बंदा ये काम कर सकता है, वो अपनी कंसंट्रेशन को अपने लेवल तक बढ़ा सकता है। ज़रूरी नहीं कि हर शख्स का लेवल एक हो, लेकिन हर शख्स के अंदर एक जौहर छुपा होता है। ये इस हद तक मैंने पीएचडी के दौरान काम किया कि मेरी कंसंट्रेशन नाकाबिले यकीन हद तक बढ़ गई और कमालात सामने आने शुरू हो गए। ये मेरा जौहर नहीं था, मैं ऑनेस्ट थी, ये मेरा जौहर नहीं था। मेरा जौहर क्या था? मेरा जौहर सेंसिटिविटी था। अंडरस्टैंडिंग की बात है कि आप अंडरस्टैंड करें कि आपका जौहर क्या है, लेकिन सबसे पहले हमने अपने आप को पहचानना है, अपने मन को पहचानना है, अपनी ज़ात को पहचानना है। इस पर हम तवज्जो नहीं देते। अच्छा, एक और चीज़ जो मैंने आपसे शफा की बात की थी शुरू में, तो वही टाइम जब मैं पीएचडी कर रही थी तो उस वक्त मैं अपनी तालीम के लिए चीन गई। मेरे बच्चे भी थे उस टाइम पे और सबको छोड़ छाड़ मैं चीन चली गई। कम्युनिकेशन प्रॉब्लम भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा थी, तन्हाई बहुत थी। तन्हाई में मुझे गौर व फिक्र का बहुत मौका मिला और मुझे नहीं पता कि अचानक क्या हुआ कि मुझे लगा कि मेरे हाथों में शफा है। मैं हल्का सा लोगों का मसाज करती तो वो कम अज़ कम वो रिलैक्स हो जाते थे, बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करते थे। अचानक मेरे अंदर ये कॉग्निशन पैदा हुई कि अगर मैं किसी का मसाज करूंगी, हल्का सा कंधे पे हाथ रख के, हल्का सा दबाव डाल के, आ, लोग जो है वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील किया करते थे। और अब मतलब आहिस्ता आहिस्ता वो, और मेरा ख्याल है वो भी वो एक नेक नियति की वाइब थी जो कि चलती थी। और अब भी, अब ये चीज़ इतनी बढ़ गई है कि अगर मैं किसी के कंधे पे हाथ रखती हूँ, इवन अगर मैं टेलीफोन पर किसी की आवाज़ भी सुन लेती हूँ, तो मुझे बहुत सारी बातें मुझे महसूस हो जाती हैं कि इस शख्स के साथ क्या प्रॉब्लम है। ख़वातीन से ही आमतौर पे मैं बात करती हूँ, उनके साथ क्या प्रॉब्लम है और वो किस तरह से वो रिलैक्स हो सकती हैं और किस तरह से वो रिलीव हो सकती हैं। बड़ी कॉमन बातें होती हैं जो मैं उन्हें बताती हूँ, जिनका आमतौर पे लोगों को यकीन भी नहीं होता कि नहीं जी ये इसके लिए किसके पास टाइम है। लेकिन मेरा एक पैगाम ये भी है कि जो इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बीमारियां कही जाती हैं, बेसिकली इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि या तो हमारी पैदा की हुई हैं या किसी और किस्म की जो कम्युनिकेशन है उसकी उसकी पैदा की हुई है। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हमारी सिर्फ टेंशन की वजह से इस हद तक बढ़ जाती हैं कि वो हमारे लिए फैटल साबित होती हैं, लोगों की मौत भी वाक़ हो जाती है। मैंने 120 साल के लोग भी देखे हैं जो कि इंतहाई सेहतमंद मुआशरती ज़िंदगी गुजारते हैं और उसमें जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है नेक नियति। जितना हम दूसरों के बारे में नेक नीयत होते हैं उतनी कम बीमारियां हमारे करीब आती हैं। जो दूसरों के बारे में नेक नियति नहीं होती वो झूठ, हसद, गीबत, इन चीज़ों के सिलसिले में सामने आती है और ये बहुत बड़ी बड़ी बीमारियों में तब्दील हो जाती है। मैंने ये एक किताब लिखी थी, बैनुल मज़हबी तनाजुर में रूहानियत और हुसैनियत। इसका फर्स्ट पार्ट जो है वो स्पिरिचुअलिटी पे है और जो सेकंड पार्ट है वो हमारे यहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजालिस होती हैं और उनमें जो रूहानियत पाई जाती है उस उस पे है। फर्स्ट पार्ट में, और ये उर्दू में लिखी गई है, फर्स्ट पार्ट में एक काम जो मैं समझती हूँ कि मैंने एटिपिकल किया है। एक तो मैंने, चूँकि हमारा अपना जो मेरा अपना कल्चर है उसमें मतलब हम नमाज भी पढ़ते हैं, हम कुरान पाक भी पढ़ते हैं, हम रोज़े भी रखते हैं, हम प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स हैं, लेकिन रूहानियत को एक बहुत मिसअंडरस्टैंड किया जाता है, शायद वो झूठे पीरों फ़कीरों की वजह से हो, लेकिन रूहानियत की बात बहुत ज़्यादा कोई नहीं करता। तो मैंने एक तो इस किताब के अंदर मैंने ये पैगाम दिया है, लोगों के वाक़यात बयान किए हैं और पैगाम दिया है कि रूहानियत हर एक में पाई जाती है, कि ये हिस्सा है हमारा हमारा हिस्सा है। जैसे मैंने कहा है कि अगर हमारे साथ कुछ कमालात होते हैं तो वो हमारे जौहर की वजह से होते हैं। दूसरा, मैंने इसमें बायोकेमिस्ट्री और न्यूरोबायोलॉजी को मैंने मिक्स किया है एथिकल प्रॉब्लम्स के साथ, और मैं वो रिसर्चेस सामने लेके आई हूँ जो ये बताती हैं कि झूठ या हसद या चोरी या गीबत या जो फसाद डालने की आदत होती है, ये जो चीज़ें होती हैं ये इंसान के अंदर, उसके नर्वस सिस्टम के अंदर कौन सी चेंजेस लेके आती हैं और किस तरह से एक इंसान ख़राब होता है और किस तरह से एक जो है वो मुआशरा बीमार हो जाता है। आखिरी जो मेरा पैगाम है वो ये है, मैंने पंद्रह साल तक मैं टीचिंग करती रही हूँ और मेरी जो एक एक क्लास में होती थी उसमें साठ साठ नौजवान लड़कियां बैठी हुई होती थी। तो मेरा हमेशा ये पैगाम होता था कि अगर इनमें से अगर कोई एक दिल भी ऐसा है जो कि मेरी बात सुन के माइल हो जाए और उसके दिल पे मेरी बात असर कर जाए, तो मैं समझती हूँ कि मैंने अपना जो मेरा ऑब्जेक्टिव था वो मैंने पा लिया है। मैं ये कभी भी नहीं कहूँगी कि हंड्रेड परसेंट लोग जो हैं वो मेरी बात को माने। इंडिविजुअलिटी होती है, किसी को कोई बात अच्छी लगेगी, किसी को कोई बात अच्छी नहीं लगेगी, कोई उसके साथ एग्री करेगा, कोई नहीं करेगा, ये इंसानी हक है। इसी तरह से जो मेरी आज की टॉक थी, बेशुमार बातें हैं जो कि मेरे दिल में रह गई हैं, जो कि मैं अपने फ्रेंड्स तक पहुंचाना चाहती थी और I hope कि मैंने क्लियर की हूँ। मुझे नहीं पता मैं पूरी तरह से जैसे वो मेरे अंदर चल चल रही थी वो मैंने क्लियर की हैं या नहीं की हैं, लेकिन अगर किसी एक मन में भी वो बात चली जाए तो मैं ये समझूंगी कि कम अज़ कम जब मैं अगली दुनिया में जाऊंगी तो एक फूल मेरे हाथ में ज़रूर हो। बहुत शुक्रिया।
आलिया मैम, आज आपकी इतनी सारी जो बातें सुनकर मेरा दिल इतना खुश हुआ, इतना इतना मैं अच्छा फील कर रही हूँ, बहुत लाइट फील कर रही हूँ। पता है क्यों? क्योंकि जैसे आपने बताया ना कि आपकी लाइफ का ये मोटिव है कि मेरी बात से, मेरी एक कोशिश से अगर एक एक इंसान या एक आत्मा भी चेंज होती है तो मेरे हाथ में एक फूल होगा अगली दुनिया के लिए। सेम यही थॉट मेरी भी है कि इस चैनल की वजह से अगर एक भी इंसान चेंज होता है, अपने एक spiritual जर्नी के अंदर उसकी शुरुआत होती है, तो मेरे लिए ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। एक कहते हैं ना प्राइज है, प्राइज मिल जाता है आपको, है ना।
वही तो मैं समझ सकती हूँ कि कितनी खुशी होती है कि आप अपना जो काम कर रहे हो वो आप दूसरों के दिल तक पहुंचा पा रहे हो, दूसरे के दिल तक अपनी बात पहुंचा पा रहे हो। और जैसे आपने बताया कि आप दूसरी दुनिया में गए, आपने अल्लाह ताला को को महसूस किया, उनकी आवाज जो थी आपके जहन में उतरी और आज भी कई सालों तक आपने उस आवाज को अपने अंदर, अपनी अंतरात्मा की आवाज जिसको बोलते हैं, उसको महसूस किया, जिसने आपको गाइड किया, जिसने आपको अंतर बताया सही और गलत के बारे में, बहुत सारी चीजें आपने क्लियर की। तो मैं इसलिए इस चीज को और अच्छे से समझ पाई क्योंकि मैंने बहुत सारे नियर डेथ एक्सपीरियंस लोगों के कवर किए हुए हैं। तो सब सबका यही कहना होता है कि जब हम उस दुनिया में जाते हैं, बहुत सारे लोग तो नियर डेथ एक्सपीरियंस पर बिलीव ही नहीं करते। लोगों का मानना है कि ऐसा कुछ है ही नहीं, तुमने सपना देखा या तुम्हारी दिमाग की कुछ गलत फहमी है।
बिल्कुल। है।
अब कहते हैं ना कि अगर मैंने चीनी नहीं खाई तो मुझे कैसे पता होगा कि इसका स्वाद मीठा है या खट्टा है। तो जब तक हम खाएंगे नहीं हमें नहीं पता होता। उसी तरीके से जब तक हम किसी चीज को एक्सपीरियंस नहीं करें, हम दूसरों के दावों को इतनी आसानी से झूठ नहीं कह सकते, क्योंकि अगला बंदा सिर्फ झूठ बोलने के लिए पैदा नहीं हुआ और वो इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे अपनी दिल की कितनी गहराई से बातों को रख रहा है, तो झूठ उसका मकसद नहीं हो सकता।
बिल्कुल।
spiritual लोग झूठ नहीं पसंद करते हैं। बस मैं आपकी इस वीडियो के थ्रू ये ये भी मैसेज कन्वे करना चाहूंगी कि बहुत सारे व्यूअर्स को कि जो नियर डेथ एक्सपीरियंस को एक ख्वाब समझते हैं, ड्रीम समझते हैं या दिमागी एक कहते हैं थॉट समझते हैं, ऐसा नहीं है। होता है, बहुतों के साथ हुआ है और सब ने यही कहा कि जब हम उस दुनिया से आए तो हमारे साथ कोई ना कोई स्पेशल पावर साथ हम लेकर आए जो एक गिफ्ट के तौर पर मिली, और उस गिफ्ट को जो है वो इसलिए दिया जाता है कि जाइए अभी आपको नीचे बहुत सारे काम करने हैं, इस गिफ्ट से आपको वो काम करना आसान हो जाएगा और आप अपने मोटिव को पूरा करके वापस अपने समय पर आइए।
बिल्कुल।
Alia ma'am, thank you so much. बहुत आज आपने इतनी जो मतलब जो कहते हैं ना बातों को एकदम क्लियर उर्दू में रखा, क्योंकि आपकी जो बोल बोलचाल की भाषा है वो उर्दू है। मुझे नहीं पता कि कितने लोग इसे समझ पाएंगे, लेकिन मैं बहुत अच्छे से समझ रही थी क्योंकि मैं जहाँ पैदा हुई, जहाँ रही हूँ, वहां पे जो मेरे जैसे कहेंगे कि मेरे फादर के जो फ्रेंड्स थे वो बहुत सारे मुस्लिम्स थे, तो हमारे घर में उर्दू लैंग्वेज मैंने बचपन से सुनी है, तो मुझे वो समझ में आती है। अ, बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन हाँ मैं समझ पाती हूँ। और लेकिन यही एक कोशिश थी कि जो भी आज इस वीडियो को देखे वो इस चीज को समझे कि आप कितना नेक काम कर रही हैं, आप एक नेक रूह हैं, बहुत अच्छी सोल हैं। आपको परमात्मा और अच्छी हेल्थ बख्शे, बहुत अच्छे काम आपको करने हैं वो आप पूरा करें। और thank you so much ma'am, thank you so much.
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सोनम। हाफिज।
तो व्यूअर्स, ये थी आज हमारे साथ आलिया मैम यूएस से, जो कि बेसिकली पाकिस्तान से हैं लेकिन अब यूएस में शिफ्ट हो गई हैं। उन्होंने अपने लाइफ में नियर डेथ एक्सपीरियंस को महसूस किया, उन्होंने spiritual जर्नी को बहुत अच्छे से शेयर किया, उन्होंने एक बुक लिखी उसके बारे में बहुत कुछ बताया। तो आई होप आज का podcast आपको पसंद आया होगा। अगर आपके भी ऐसे कोई एक्सपीरियंस हैं जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो इस समय जो हम नंबर फ्लैश कर रहे हैं स्क्रीन पर, आप इसके थ्रू हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। हम आपसे जल्द मिलेंगे एक और नए गेस्ट के साथ, एक और नए एक्सपीरियंस के साथ। तब तक अपनी spiritual जर्नी में बहुत ही आराम से आगे बढ़ें, उस परमात्मा से कनेक्ट हों, सच्चाई की राह पर चलें, अपने आप को पहचानें। धन्यवाद।